बिहार में 33 सीओ को एक साथ सस्पेंड कर दिया गया है और 100 से ज़्यादा सीओ को शो कॉज नोटिस भेजा गया है। और अगर यह सीओ इस नोटिस का जवाब सही ढंग से नहीं दे पाते हैं तो उनकी नौकरी भी जाएगी। पूरे बिहार में शायद ही कोई ऐसा ब्लॉक होगा जिस ब्लॉक के सीओ बिना पैसा लिए दाखिल खारिज करते होंगे। और जो लोग पैसा नहीं देते हैं या फिर वह बहुत गरीब हैं या पैसा देने में समर्थ नहीं है, ऐसे लोगों की दाखिल खारिज किसी भी स्थिति में नहीं हो पाती है और बिना कोई वजह बताए उनके आवेदन को पेंडिंग करके छोड़ दिया जाता है या फिर उनकी आवेदन को रद्द कर दिया जाता है। आए दिन कई तरह के वीडियो भी सोशल मीडिया पर वायरल होते रहते हैं, जिसमें राजस्व कर्मचारी दाखिल खारिज के लिए पैसा मांग रहे होते हैं या फिर कुछ बहुत गरीब कमजोर लोग ब्लॉक में जाकर आत्मदाह करने की कोशिश कर रहे होते हैं। मतलब ओवरऑल आप समझिए कि यह मामला काफ़ी संगीन है और सुशासन बाबू का ख्याल इस तरफ कभी गया ही नहीं, और अगर कभी गया भी हुआ तो आप तो जानते ही हैं कि सुशासन बाबू की क्या नीति है और इनकी नीति की वजह से पूरे प्रदेश में अफसरशाही कितने चरम पर है, यह भी आप बहुत अच्छे से जानते होंगे। अभी हाल ही में 30 जून को राजस्व एवं भूमि सुधार मंत्री रामसूरत राय ने 110 से ज्यादा अधिकारियों को ट्रांसफर करने का फैसला ले लिया था, लेकिन नीतीश कुमार को इस ट्रांसफर में कुछ गड़बड़ी लगी, जिस वजह से मुख्यमंत्री होने के नाते अपना विशेष अधिकार दिखाते हुए अधिकारियों के ट्रांसफर को रोक दिया। लेकिन अब एक बार फिर विभागीय मंत्री रामसूरत राय ने कड़ा एक्शन लेते हुए 33 सीओ COSuspended कर दिया है और 100 से ज्यादा सीओ को शो कॉज नोटिस भेजने का आदेश दे दिया है। क्या है सस्पेंड करने और शो कॉज नोटिस भेजने के पीछे की कहानी, वो हम आपको बताएंगे, लेकिन उससे पहले मेरा परिचय। नमस्कार, मेरा नाम घनश्याम सिंह है और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। दरअसल सरकार दाखिल खारिज को लेकर हमेशा से ही सभी सीओ को निर्देश देते रही है कि दाखिल खारिज में कोई गड़बड़ी नहीं की जाए और अगर दाखिल खारिज के आवेदन के कागजात सही हैं तो उनको पेंडिंग नहीं किया जाए और ज़्यादा से ज़्यादा दाखिल खारिज हो। लेकिन अंचल अधिकारी को इससे कोई फर्क नहीं पड़ा और वह पैसे के इंतजार में आवेदन को लगातार रद्द करते चले गए, जिसके बाद राजस्व एवं भूमि सुधार मंत्री रामसूरत राय ने एक साथ 33 सीओ COSuspended कर दिया, 100 से ज्यादा को शो कॉज नोटिस भेजकर छोड़ दिया है और दो अंचल के सीओ को 15 दिन का अल्टीमेटम भी दिया गया है। मंत्री रामसूरत राय ने सचिवालय परिसर में अपने ऑफिस में पत्रकारों को संबोधित करते हुए कहा कि दाखिल खारिज में गड़बड़ी और बिना कोई कारण के उसको रद्द कर दिए जाने की वजह से 33 सीओ COSuspended कर दिया गया है और 100 से ज्यादा सीओ को शो कॉज नोटिस भेजा गया है। इसके अलावा रैंडम तैंतालीस सौ तिरपन राजस्व कर्मचारियों की पोस्टिंग की गई है, जिसकी बहाली 2014 में निकाला गया था और किसी का पोस्टिंग अपने गृह जिले में ना हो, इस बात का विशेष ध्यान रखा गया है। अभी राज्य में कुल 1800 राजस्व कर्मचारी हैं, जो कि बहुत कम है। आने वाले दिनों में जल्द ही और भी राजस्व कर्मचारियों की बहाली की जाएगी। इसके अलावा अप्रैल से लेकर जून तक में 270 अंचल में अतिक्रमण पर भी कार्रवाई की गई, जिसमें ग्यारह गैर मंजरुआ आम जमीन, दो सौ छियासी गैर मंजरुआ खास, एक सरकारी, 10 केसरहीन जमीन और तीन खास महल से जुड़े जमीन शामिल हैं। इसके अलावा दो अंचलों के अधिकारी को 15 दिन का अल्टीमेटम दिया गया है और इसका वजह यह है कि अतिक्रमण मुक्त जमीन का रिपोर्ट देना था, लेकिन यह लोग उस रिपोर्ट को नहीं दिए। इसके लिए इन्हें 15 दिन का अल्टीमेटम देकर छोड़ दिया गया है। इसमें कोई दो राय नहीं कि CO जब तक पैसा नहीं लेता है तब तक दाखिल खारिज नहीं करता है और लोग CO के ऑफिस के चक्कर लगाते लगाते थक जाते हैं, लेकिन अंततः दाखिल खारिज नहीं हो पाता है। अब आप इस पूरे मामले पर क्या सोचते हैं, अपने विचार हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं। क्या आपको भी CO के दफ्तर के चक्कर लगाने पड़े हैं और आप दाखिल खारिज से जुड़ी मुद्दे पर क्या सोच रखते हैं, अपनी सारी बातें हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं। और अगर आप हमारा यह वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें, अगर Youtube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो में अंत तक हमारे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।